हलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पुस्तक ओनलाइन में दोस्तो इस वीडियो में हम विग्यान टॉपिक से सम्बंदित ती सती महतुपूर्ण प्रशनों को पढ़ेंगे जो आने वाले एक्जाम की दर्श्टी से काफी महतुपूर्ण है हर सरकारी एक्जाम में एक या दो कोशन विग्यान टॉपिक से वसे ही पूछा जाता है इस वीडियो के सभी कोशन सलेक्टेड और अत्यंत महतुपूर्ण है इसलिए वीडियो को अंतक जरूर देखें अगर दोस्तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज इससे सब्सक्राइब कर दें तथा इसके साइड में जो बैल आइकन का बटन है उसे भी ओन कर दें जिससे आप हमारे लेटेस वीडियो समय पर प्राप्त कर सकें तो दोस्तो शुरू करते हैं आज का वीडियो कोशन नमर एक दूद में नेमन मैं से कौन सी प्रोटीन उपस्तित होती है तो इसका सही आंसर ऑप्सन सी कैसीन हो जाएगा दोस्तो दूद में जो प्रोटीन उपस्तित होती है वो कैसीन होती है और दूद की जो pH value होती है वो 6.9 होती है अर्था दूद जो होता है वो amelievelion होता है और दूद में दोस्तो लैक्टिक एसिड उपस्तित होता है और दोस्तो मानव सरीर में कैसीन को पचाने के लिए ranin enzyme होता है जो कि कैसीन को पैरा कैसिनेट में convert करता है तो इससे आप ये भी याद रखेंगे नेक्स्ट एकोशन नमर टू कूलिज नली का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है तो इसका सही आंसर ओप्शन सी X किरन हो जाएगा यानि कि दोस्तो कूलिज नली का उपयोग X किरन के निर्माण में किया जाता है X क्रण का अविस्कार Ronzen नामक वैज्ञानिक ने किया था Alpha क्रणों की खोज Rader Ford ने की थी Gamma क्रणों की खोज Paul Villard ने की थी और दोस्तो Electron की जो खोज की थी वो Sir Jay Jay Thompson ने की थी Next question number 3 Nav की Erector की खोज किस ने की थी तो इसका सही answer option भी Enrico Fermi हो जाएगा यानि कि दोस्तो Enrico Fermi ने Nav की रेक्टर की खोज की थी Autohan तथा Strosman ने Nav की विखंदा नवकिरिया का पता लगाया था और परमाडू बम जो होता है दोस्तो वो Nav की विखंदा नवकिरिया पर ही आधारित होता है और दोस्तो Alfred Nobel ने Dynamite की अविस्कार किया था Edward Taylor ने Hydrogen Bum का अविस्कार किया था और Hydrogen Bum जो होता है दोस्तो वो Nav की सल्यन अवकिरिया पर आधारित होता है Next question number 4 संधारित्र की धारिता का मातरक क्या होता है तो इसका सही answer option D Faraday हो जाएगा यानि कि दोस्तो किसी भी संधारित्र की धारिता होती है उसे Faraday में मापा जाता है और दोस्तो वेवर जो होता है वो चुम्बकी ये Flux का मातरक होता है टेसला जो होता है वो चुम्ब के छेत्र की तीवरता का मात्रक होता है और दोस्तों गाउस जो होता है वो भी चुम्ब के छेत्र की तीवरता का मात्रक ही होता है टेसला MKS पद्दती में होता है तथा गाउस CGS पद्दती में होता है इससे आप ये भी याद रखेंगे next question number 5 सुस्क बर्फ किसे कहते हैं तो इसका सही answer option A ठोस CO2 हो जाएगा यानि कि दोस्तो ठोस कारवन डाई ऑक्साइड गैस को ही सुस्क बर्फ कहा जाता है D2O को भारी जल कहा जाता है CO प्लस N2 को producer gas भी कहा जाता है और दोस्तो CO प्लस N2 को जल gas या फिर water gas कहा जाता है इससे आप ये भी याद रखेंगे next question number 6 सर्प के डंक में कौन सा विसेला पदार्थ पाया जाता है तो इसका सही answer option B जुटॉंक सिंस हो जाएगा यानि कि दोस्तो सर्प के जो डंक में पदार्थ पाया जाता है वो जो टॉंक सिंस होता है और जिंक फास्फाइड का उपयोग चूहा नासक दवाई बनाने में किया जाता है और दोस्तो हाड्रोजन साइनाड जो होता है वो भी एक विसेला पदार्थ होता है और क्लोरोफर्म का उपयोग निश्चे तक के रूप में किया जाता है सफेस सोना यानि कि वाइट गोल्ड किसे का जाता है तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी प्लेटिनम हो जाएगा दोस्तो प्लेटिनम धातू को वाइट गोल्ड भी कहा जाता है आईरन पाइराट को दोस्तो जूटा सोना या फिर बेव कूपो का सोना कहा जाता है रोल्ड गोल्ड जो होता है दोस्तो वो कौपर और एलुमिनियम की मिस्र दातू होती है इसे कृत्रिम सोना भी कहा जाता है तो इन सभी को आप याद रखेंगे नाव की रेक्टर में मंदक के रूप में किन छड़ों का अपयोग किया जाता है तो इसका सही आंसर ओप्शन है कैडमियम की छड़ों जाएगा दोस्तो विखंडन की जो स्रेंखला अभिकिरिया होती है उसे नियंतरित करने के लिए केडमियम तथा बोरोन की छड़ों का अपयोग किया जाता है नेक्स्ट एक कोश्चन नम्म नाइन नेल पॉलिस रिमूवर में किसका प्रयोग किया जाता है तो इसका सही आंसर ओप्शन सी ऐसी टोन हो जाएगा यानि कि दोस्तो एसिटोन का उपयोग नेल पॉलिस रिमूवर में किया जाता है हैड्रोजन परोक्साइड जिसका केमिकल फॉर्मूला एस्टु ओटु होता है ओक्सी कारक तथा अवकारक दोनों की तरह ब्यभार करता है और एस्टु ओटु का उपयोग पुराने ओयल पेंटिंग्स को फिर से चमकाने में भी किया जाता है नेक्स्ट एकोशन नमर टैन सीमेंट की खोज किस ने की थी तो इसका सही आंसर ओपसाने जोसेफ एस्पिडन हो जाएगा यानि कि दोसेफ एस्पिडन नमक वेग्यानिक ने ही सीमेंट की खोज की थी रदरफोर्ड ने एलफा तथा बीटा किर्णों की खोज की थी तथा प्रोटोन की खोज भी रदरफोर्ड ने की थी और दोस्तो सोरेंसन नमक वेग्यानिक ने pH scale की खोज की थी और pH scale का उपयोग किसी विलियन की अमलियता तथा छारियता का पता लगाने के लिए किया जाता है और केवेंडिस ने दोस्तो हैड्रोजन की खोज की थी नेक्स्ट एक कोशन नमर 11 सोना तथा प्लेटिनम को गलाने में किसका उपयोग किया जाता है तो इसका सही आंसर ओप्सन है अमल राज हो जाएगा अमल राज को दोस्तो एक्क्वारेजिया भी कहा जाता है यानि कि सोना तथा प्लेटिनम को गलाने में अमल राज का उपयोग किया जाता है और दोस्तों nitric acid तथा hydrochloric amal के एक अनपाथ तीन मिस्रण को ही aquarizia कहा जाता है और nitric acid का जो chemical formula होता है वो HNO3 होता है hydrochloric amal का जो रासैनिक formula होता है वो HCL होता है इन दोनों के एक अनपाथ तीन मिस्रण को ही Aquarius यह कहा जाता है Next question number 12 पेट की अमलेता दूर करने में किसका प्रयोग किया जाता है तो इसका सही answer Option D Magnesium Hydroxide हो जाएगा यानि कि दोस्तों Magnesium Hydroxide का प्रयोग पेट की अमलेता को दूर करने में किया जाता है और Magnesium Hydroxide को Milk of Magnesia भी कहा जाता है Sodium Hydroxide को Caustic Soda कहा जाता है Potisium Hydroxide को Caustic Potas कहा जाता है और दोस्तों Calcium Hydroxide को बुझा हुआ चूना भी कहा जाता है इससे आप ये भी याद रखेंगे Next question number 13 मटर में मार्स रोग किस तत्व की कमी से होता है तो इसका सही answer Option D Magnes हो जाएगा यानि कि दोस्तों Magnes तत्व की कमी से मटर में मार्स रोग होता है और दोस्तों Malbidenum तत्व की कमी से Full Gobi का Viptail रोग होता है और Jink की कमी से दोस्तों धान का खेरा रोग होता है और Copper की कमी से दोस्तों Nibu का Dyebake रोग होता है Next question number 14 नेमन मैंसे किसका उपयोग सर्प विश्रोधी सुई बनाने में किया जाता है तो इसका सही आंसर और एक क्लोराइड हो जाएगा यानि कि दोस्तो और एक क्लोराइड का उपयोग सर्प विश्रोधी सुई बनाने में किया जाता है और दोस्तो फेरिक क्लोराइट जो होता है उसका अपयोग सरीर के कटे हुए या फिर चोट लगे हुए भाग से बैते हुए रोधिर को रोकने में किया जाता है और दोस्तो सर्प का जो डंक होता है उसमें जो टॉंग सिन नाम का विशैला पदार्थ होता है नेक्स्ट ए कोश्चन नमर 15 निम्ण मै कौन जन्तु जगत का सबसे बड़ा संग है तो इसका सही आंसर ऑप्षन B और अर्थरोपॉडा हो जाएगा दोस्तो और्थरोपोड़ा जो होता है वो जन्तु जगत का सबसे बड़ा संग होता है इसमें लगबग 10 लाग जन्तु आते हैं इसके अंतरगत मकडी, मधुमक्खी, रेसमकीट, कैकड़ा और जींगा आते हैं मॉलस्का जो होता है दोस्तो वो जन्तु जगत का दूसरा सबसे बड़ा संग होता है इसमें लगवग 80,000 जन्तु आते हैं ओक्टोपस जो होता है वो मॉलस्का के अंतरगत ही आता है एनिलडा जो होता है दोस्तो उसके अंतरगत कैचुआ और जोप आते हैं सरी सरब दोस्तो यानि कि रेप्टिलिया वो होते हैं जो जमीन पर रेंकर चलते हैं इसके अंतरगत कचुआ मगरमच घरेलो छिपकली अजिगर ये सब ही आते हैं नेक्स्ट एकोशन नमर 16 लिथोफाइट्स के अंतरगत कौन से पोदे आते हैं तो इसका सही अंसर ऑप्सन ही हो जाएगा यानि कि दोस्तो दलदल में उगने वाले पोदों को ही लिथोफाइट्स कहा जाता है रेकिस्तान में उगने वाले पोदों को दोस्तो जीरोफाइट कहा जाता है बालू में उगने वाले पोदों को दोस्तो सेमोफाइट का जाता है और अमलिय मिर्दा में उगने वाले पौदों को ओक्जिलोफाइट का जाता है नेक्स्ट एकोशन नमर 17 नीचे आती हुई लिफ्ट की डोरी तूड जाने पर लिफ्ट में इस्थिद विक्ति को अपना भार कैसा प्रतित होता है तो इसका सही आंसर उप्शन सी सूनने हो जाएगा अगर दोस्तो कोई लिफ्ट नीचे की तरब जा रही है और उसकी रस्टी अचानक तूट जाती है तो विक्ति को अपना भार सूनने प्रतित होता है इस कंडिशन को भारी इंता भी कहा जाता है दोस्तो जैसे कि एक लिफ्ट है इसमें कोई विक्ति खड़ा हुआ है और यह लिफ्ट किसी रस्टी की सायता से बंदी हुई है अब दोस्तो अगर लिफ्ट नीचे की तरब जाती है तो विक्ति को अपने भार में कमी का अनुवब होता है यानि कि विक्ति को अपना भार गटा हुआ प्रतीत होता है और जब लिफ्ट उपर की तरब जाती है तो विक्ति को अपने भार में व्रद्धी का अनुवब होता है अर्थाद विक्ति को अपना भार बढ़ा हुआ प्रतीत होता है और दोस्तो नीचे अगर लिफ्ट जा रही है और उसकी अचानक तार तूट जाता है या रसी तूट जाती है तो विक्ति को अपना भार जीरो प्रतीत होता है इस कंडिशन को भार हिंता भी कहा जाता है नेक्स्ट एक कुश्चन नमर 18 निम्न मैं से उसमा उर्जा को यांतरिक उर्जा में बदलने वाला अपकरण कौन सा है तो इसका सही आंसर उप्सन इंजन हो जाएगा दोस्तो इंजन जो होता है वो उसमी उर्जा को यांतरिक उर्जा में कनवर्ट करता है विद्धू सेल जो होता है दोस्तो वो रासाइनिक उर्जा को विद्धू तूर्जा में कनवर्ट करता है और हीटर जो होता है दोस्तो वो विद्धू तूर्जा को उसमिय उर्जा में कनवर्ट करता है और दोस्तों माइक्रोफॉन जो होता है वो द्वनी तरंगों को विद्धुत तरंगों में कंवर्ट करता है नेक्स्ट एक कुशन नमर नाइन्टीन भाप इंजन का अविस्कार किस ने किया तो इसका सही आंसर ओप्शन सी जेम्स वॉट हो जाएगा यानि कि दोस्तों जेम्स वॉट ने ही भाप के इंजन का अविस्कार किया था जॉर्ज इस्टीफेंसन ने रेल इंजन का अविस्कार किया था डायमलर ने गैस इंजन का अविस्कार किया था और रुडॉल्फ डीजल ने डीजल इंजन का अविस्कार किया था इससे आप ये भी आद रखेंगे नेक्स्ट है कुश्चन नमर ट्वंटी विद्धुत अपगटन के नियम किस विज्ञानिक ने दिये तो इसका सही आंसर ओप्सन है फेराडे हो जाएगा यानि कि दोस्तो फेराडे ने विद्धुत अपगटन के नियम दिये थे और न्यूटन ने गृत्वा करसन का सिद्धान दिया था और गती के तीन नियम दिये थे मैक्सवेल ने दोस्तो प्रकास का विद्धुत चंबकिया सिद्धान दिया था और गैलेलियों ने टेली स्कूप की खोज की थी नेक्स्ट है कुश्चन नमर ट्वंटीवन दूद से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है तो इसका सही आंसर ओप्सन भी अपकेंद्रिय बल हो जाएगा यानि कि दोस्तों दूद से क्रीम निकालने में अपकेंद्रिय बल लगता है इसके अलावा वासिंग मसीन जो होती है वो भी अपकेंद्रिय बल के सिद्धानत पर ही कारे करती है नेक्स्ट है कुश्चन नमर ट्वंटीटू तो इसका सही आंसर ओप्शन ये यानि कि दोस्तों सड़क पर घर्चन बल बर्फ की तुलना में अधिक होने के कारण ही सड़क पर चलना आसान होता है नेक्स्ट है कॉश्चन नमर ट्वंटीट्री ठंडा और गर्म की पहचान मस्तिस्क में कौन करता है तो इसका सही आंसर ओप्शन ए थेले मस्ट गरंथी हो जाएगा दोस्तो थेले मस्ट गरंथी जो होती है वो ठंडे और गर्म की पहचान करती है और दोस्तो हैपो थेले मस्ट जो होता है उसका प्रमुक कारण है बोड़ी के टेंप्रेचर को कंट्रोल करना होता है निमने मैंसे कौन सा रोग प्रोटीन की कमी से होता है तो इसका सही आंसर ओप्सन है मरासमस रोग हो जाएगा दोस्तो मरासमस रोग जो होता है वो प्रोटीन की कमी से होता है इसके अलाबा एक और रोग क्वासी और कर रोग भी प्रोटीन की कमी से ही होता है क्रेटनेज में रोग जो होता है वो दोस्तो आयोडीन की कमी से होता है निकलोटोपिया जो होता है दोस्तो वो विटामिन A की कमी से होता है और ओस्ट्यो मलेसिया रोग जो होता है दोस्तो वो विटामिन D की कमी से होता है और Osteomalacia जो होता है वो वयसकों में होता है इससे आप ये भी याद रखेंगे Next is question number 25 Edis Ajaptai मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है तो इसका सही answer option भी डेंगू हो जाएगा दोस्तो डेंगू जो होता है वो Edis Ajaptai मच्छर के काटने से होता है और डेंगू एक वाइरस जनित रोग होता है टाइफाइड जो होता है वो एक जीवाणू जनित रोग होता है और इसमें छोटी आथ प्रभावित होती है गलसुआ जो होता है वो भी वाइरस जनित रोग होता है गलसुआ में लार ग्रंथी में उपस्तित पेरोटिट ग्रंथी सूच जाती है जिससे गला भी सूच जाता है और मलेरिया जो होता है दोस्तो वो प्लाजमोडियम परजीवी के कारण होता है मलेरिया दोस्तो मादा एनाफलीज मच्छर के काटने से होता है और मादा इनाफिलीज मच्छर में प्लाजमोडियम नाम का परजी भी उपस्तित होता है जब बर्फ पानी पर तेरती है तो बर्फ के आयतन का कितना भाग पानी के उपर रहता है इसका सही आंसर आप्शने एक बटे दस भाग हो जाएगा दोस्तो बर्फ का गनत्तु जो होता है वो पानी के गनत्तु से कम होता है इसलिए बर्फ जो होती है वो पानी के उपर तेरती है और तेरती हुई बर्फ का एक बटे दस भाग पानी के उपर रहता है ग्रिगनाड अभिकर्मक को बनाने में किस धातू का प्रयोग किया जाता है तो इसका सही answer option भी magnesium हो जाएगा यानि कि दोस्तो magnesium धातू जो होती है वो सुस्क एथर की उपस्तिती में इथाइल आयोडाइड से क्रिया करके इथाइल, magnesium, आयोडाइड बनाती है और इसको ही ग्रिगनाड अभिकर्मक कहा जाता है इसमें दोस्तो आई की जगए यानि आयोडीन की जगए ब्रोमेन भी हो सकती है नेक्स्ट ए कोस्चन नमर 28 मतदान की समय अंगली पर निसान लगाने वाली स्याही बनाने में किसका उपयोग किया जाता है तो इसका सही आंसर ओप्सन ए सिल्वर नाइटरेट हो जाएगा दोस्तो मतदान के समय मद्दाताओं के उंगली पर सिल्वर नाइट्रेट की स्याही का ही निसान लगाया जाता है और सिल्वर नाइट्रेट का जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो अजी एनो 3 होता है और दोस्तो हैड्रोजन परोकसाइड का उप्योग पुरानी ओयल पेंटिंग्स को फिर से चमकाने में किया जाता है हैड्रोजन फ्लोराइड का उप्योग दोस्तो कांच पर लखने में किया जाता है और दोस्तो और एक क्लोराइड जो होता है इसका उप्योग सर्प विसरोधी सुई बनाने में किया जाता है इससे आप ये भी याद रखेंगे next है question number 29 एक PD से दूसरी PD में आनवानसिक गड़ों को कौन ले जाता है तो इसका सही answer option B DNA हो जाएगा दोस्तो DNA जो होता है वो आनवानसिक गड़ों को एक PD से दूसरी PD में ले जाने का कारे करता है और DNA की जो full form होती है वो Deoxy Ribose Nucleic Acid होती है और दोस्तो RNA जो होता है वो Protein Sun Slation का कारे करता है RNA की full form Ribose Nucleic Acid होती है इससे आप ये भी याद रखेंगे next question number 30 chlorophyll पादप कोसिका के किस भाग में पस्तित होता है तो इसका सही answer option C हरे तलावक हो जाएगा दोस्तो chlorophyll जो होता है वो हरे तलावक में उपस्तित होता है और पौदों के लिए हरे तलावक बहुती मेत्वपूर कोसिकी ये सररचना होती है क्योंकि इसमें उपस्तित chlorophyll की साहता से ही प्रकास संसलेशन की अभिकरिया संपन होती है और दोस्तो पादप कोसिका जो होती है वो प्रकास संसलेशन की अभिकरिया के द्वारा ही भोजन निर्मार का कारे करती है इसलिए हरित लबक को पादप कोसिका की रसोई घर भी कहा जाता है दोस्तो असा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें कमेंट करें तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अगर दोस्तो आप हमारी यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर दें तता इसके साइड में जो बैल एकन का बटन है उसे भी ओन कर दें जिससे आप हमारे लिए टेस्ट वीडियो प्राप्त कर सकें तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद